दोस्ती, अगर आप तमिलनाडु से हैं या फिर आप तमिलनाडु के आसपास के स्थान से हैं तो आपको एक बात के बारे में पता होना चाहिए कि तमिलनाडु में कौन कौन सी भाषाएँ बोली जाती हैं। अगर आप इसके बारे में नहीं जानते हैं तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएँगे कि तमिलनाडु में कौन कौन सी भाषाएँ बोली जाती हैं या तमिलनाडु की कौन सी भाषाएँ होती हैं। मगर उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। आइए वीडियो को शुरू करते हैं। तमिलनाडु की असल में राजधानी चेन्नई है और यह भारत का एक दक्षिणी राज्य के रूप में जाना जाता है। तमिलनाडु की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी। दोस्तों, तमिलनाडु का एक विशेष अर्थ होता है जो कि तमिलों की भूमि है। यहाँ पर कई तरह की भाषाएँ बोली जाती हैं, जैसे कि नंबर वन तमिल। यह भाषा अपने तमिलनाडु में सबसे ज़्यादा बोली जाती है और तमिलनाडु की आधिकारिक भाषा या फिर राजभाषा की बात करें तो वह असल में तमिल भाषा ही होती है। आपको बता देते हैं कि तमिलनाडु में लगभग 80 प्रतिशत ऐसे लोग रहते हैं जो कि तमिल भाषा में ही बात करते हैं और उपयोग में लेते हैं। नंबर टू, तेलुगु। तेलुगु भाषा के बारे में भी आप जानते हैं क्योंकि यह एक काफ़ी प्रसिद्ध भाषा मानी जाती है। मगर आपको बता देते हैं कि यह तमिलनाडु में बोले जाने वाली दूसरी सबसे लोकप्रिय भाषा है। नंबर थ्री, कन्नड़। कर्नाटक की आधिकारिक भाषा की जब हम बात करते हैं तो वह कन्नड़ भाषा का ही नाम सामने आता है। मगर इसका मतलब यह नहीं है कि यह कहीं और नहीं बोली जाती, बल्कि यह अपने तमिलनाडु में कुछ लोगों के द्वारा बोली जाती है। इसका मतलब है कि कन्नड़ तमिलनाडु में बोली जाती है। नंबर फोर, मलयालम। मलयालम भी अपने तमिलनाडु में कुछ लोगों के द्वारा बोली जाती है, हालाँकि कहा जा सकता है कि इसका उपयोग कम होता है। नंबर फाइव पे हिंदी। आज हिंदी भाषा आप और हम सभी अच्छी तरह से जानते हैं और बोलते हैं, मतलब पूरे देश में बोली जाती है और ऐसे में तमिलनाडु में भी इस भाषा को बोला जाता है और इससे आप समझ सकते हैं कि यह तमिलनाडु में बोली जाने वाली एक भाषा है। नंबर सिक्स, अंग्रेजी। अंग्रेजी तमिलनाडु में व्यापक रूप से बोली जाती है। दरअसल दोस्तों, कहा जाता है कि अंग्रेजी भाषा भी इस देश की एक अन्य आधिकारिक भाषा के रूप में जानी जाती है, तो जाहिर है कि यह तमिलनाडु में बोली जाती है। तो इस तरह से दोस्तों तमिलनाडु में बोली जाने वाली भाषाएं हुई तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, हिंदी, अंग्रेजी आदि। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करते हैं कि तमिलनाडु की आधिकारिक भाषा या राजभाषा कौन सी है तो वह कुछ इस तरह से है। दोस्तों किसी भी राज्य की अपनी आधिकारिक भाषा और राजभाषा को पहचानने का सबसे सरल तरीका यही है कि आपको उस राज्य के नाम को भाषा के नाम के साथ मिलाना चाहिए।
अगर ना मिल रहा है तो 90 प्रतिशत वही भाषा असल में आधिकारिक भाषा या राजभाषा होती है। और इसी तरह से आप जब तमिलनाडु का नाम भाषाओं के साथ मिलाते हैं तो आपको देखने को मिलता है कि तमिलनाडु का नाम तमिल भाषा के साथ मिल रहा है। इसका मतलब होगा कि तमिलनाडु की आधिकारिक भाषा या राजभाषा और कोई सी नहीं, बल्कि ये तमिल भाषा ही होगी। क्योंकि असल में तमिलनाडु की आधिकारिक भाषा या फिर राजभाषा की बात करें तो वह तमिल भाषा ही होती है और ये आपको अच्छी तरह से याद कर लेना है। तो इस तरह से दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर आपने जाना कि तमिलनाडु में तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, हिंदी, अंग्रेजी आदि सभी भाषाओं को बोला जाता है। अगर आपके लिए जानकारी उपयोगी लगी हो तो कृपया वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।